प्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मैं हूँ आपके साथ देखता चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग और अभी टाइम हो रहा है साड़ी बारा बज़े लंच बनाने का टाइम हो रहा है और चलिए चलते हैं कुछ बनाते हैं भूख लगिए वह तेंग चलिए तो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं उड़त डाल की खिष्डी जिसके लिए मैंने दिखा देथी हैं जिसके लिए मैंने भीगाई है आप हाफ कप उड़त श्प्लिट उड़त की डाल और एक कपली है है मैंने राइस और छोडा समय है गालिक और चिली को पूट रिया ह इसमें और अब मैं तड़का मारे जाएगा अब हम डालेंगे थूर आज़ा इसमें अब आप हम डालेंगे थूर आप यहीं पिंच आफ हींग पिंच आफ हीं आफ हीं इसमें तड़का अब रहता आफ हीं आप हींगे अब आप आप ते रहेंगे आप के लोगत कहईए आफ हम आप आप के गपए आप आप तर ले एंधे नदी एंधे बंच को अपर वे अपरे लाओ, डग तक यज झाज़, आपक जब खम झाले चाव, अज़, कि दो भ्लमिज़, खूराँ तक शोवा मूझे, एंधे लाओ, कि यिव दो एंधे वाह प्लमिज़, आवज झाहिए झाले चाव, बोलमिज़, यूरा कि दो आटे में आटे लेड़क साइ्ट, कि दो आटे में जाए्टिटे एफ शुट टेह से एक जाए्टि एक जल ज हमें तुटू तुट तेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ ऐसा सॉल्ट बहुत एजी है इसकी रेसिपी कुछ ज्यादा इसमें मसाले नहीं पड़ते हैं इस हल्दी और सॉल्ट इसमें आड़ करेंगे और थोड़ा से समी निक्स करने के बाद आप हम इसमें राड करेंगे राइस हम लोगोंने सोक या था राड करेंगे यह बुलने साथ की यह आट करेंगे लोगोड़ा इसमें क्याद हमां इसमें फूर आसा पानी आट करदेंगा इसके बाद हम इसको करते हैं, अब हम इसको फुल गयस पे एक से दो सीटी के बाद सिम्पे मार्शनेट करके तबाएं करेंगे, और फिर हमारी किष्टी हुचाएंगे तयार काने के लिए, अब हम इसको सिम्पे कर देंगे, सिम्पे करके अब हम इसको पांस से दस माट के लिए थी, सिम्पे रहने देंगे, फिर ये आप चाहिएंगे, इसे जाप करेंगे, अओ सिम्पे करेंगे, यथी एफ इसको पांस से लुकाएंगे, य॥ी एली, य॥ी कुछाएंगे, च्छिय एक पांस से ज़ी एक हमारी शुकाएंगे, कर दोरो दो कर दोगरो है थक्रापने हैं कर दो दोर दोरो है कंद आपकर दोटकर अपकर दोचीजर कर दोरो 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 पिल्ड़ तोरो क्षी दे हमारे टेस्टी सी यमी उड़त दाल की खीछडी कैसी लगी आपको मेरी यमी खीछडी की रेसिपी तो कमेंट करके मुझे जरूर बताईएगा आगर आपको ऐसी यमी फूड की रेसिपी चाहिए तो प्लीज मुझे फॉलो करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे और शेयर करें चलिए आज के इस ब्लॉग को में ही पर एंड करती हूं बाई बाई